नमस्कार दोस्तों मनमुहक तथ्य में आप लोगों को सागज करता हूँ आज हम बात करेंगे राजिप हरी ओम भाटिया की अब आप सोच रहे होंगे कि यह राजिप कौन है तो बतादू कि यह असल में और कोई नहीं बलियोट के खिलाडी कह जाने वाले सर मिश्टर अक्से कुमार है सर अक्से कुमार के जनम सन 1967 में सेप्टेमबर 9 को अमरित सर में हरियोम भाटिया और अरुना भाटिया के घर में हुआ था उनके पिताजी आर्मी में ऑफिसर थे और मा हाउस वाइफ बच्पन से ही अक्से कुमार को स्पोर्ट्स में दिल्चसी थी अक्से ने अपनी स्कुलिंग डॉनबस को स्कुल से पुरी की और साथ ही कराटे सिखना भी शुरू किया उन्होंने भारत में ही टाइकॉंड ब्लेक बेल्ट हासिल की उसके बाद उन्होंने मुंबई के गुरु नानक खालसा कॉलेज में आगे की पढ़ाई के लिए एड्मिशन लिय लेकिन फिर उन्होंने बीच में ही छोड़ दी क्योंकि उन्हें पढ़ाई में खास इंट्रेस नहीं था और उन्होंने अपने पिता से रिक्वेस्ट की कि वहाँ मार्चल आर्ट सिखना चाते उनके पिता ने जैसे तैसे पैसे बचाय और उन्हें थाइलेंड बेश दिया अकसे बेंकक गए जहां उन्होंने मार्चल सिखना शुरू किया और पांच साल उन्होंने बिताए और थाई बॉक्सिंग भी सिखी अब आप समझ ही गए होंगे कि अकसे अपने मुविस में स्टॉन्स के लिए क्यों फेमसे उस दोवरान उन्होंने वेटर और सेफ का भी काम किया क्योंकि वो अपने परिवार से और पेसे नहीं लेना चाहते थे बलकि अपने दम पर भी कुछ चीज सिखना और करना चाहते थे फिर थाइलेंड से लोटने के बाद उन्होंने कोलकता में एक ट्रेवेल एजेंसी धाका के एक होटेल में और डेली में एक जोयलेरी स्टोर में भी काम किया जहां कुंदन जोयलेरी स्टोर में भी काम किया जहां कुंदन जोयलेरी बेचना उनका काम था उसके बाद जब वहाँ वापस मुंबे लोटे तो उन्होंने मार्शल आर्ट सिखाना शुरू किया और उसी दोरान उनके एक स्टुडेंट जिसके पिता मोडेल कोडिनेटर थी उन्होंने अक्से कुमार को एक फांड़िचर सौरूम के लिए मोडेलिंग एसाइन्मेंट करने की सला दी और फिर सुटिंग के पहले दो दिन के अंदर ही अक्से कुमार ने इतनी पैसे कमाए थे जितनी उनकी एक महिने की सेलरी थी और इसी लिए उन्होंने सोचा कि क्यों न मैं मोडेलिंग को ही अपना केरियर बना लो और फिर उन्होंने 18 मैंने तक फोटोग्राफर जैस सेट के पास काम किया वो भी बिना कोई तनखा लिए शिर्फ इसलिए ताकि जैस उनकी पहली पोर्टफोलियो सुट करे और इसके अलवा वो उस दोरान वो कोई फिल्मों में बेग्राउंड डांसर भी रहे फिर एक बार अपनी 8 सुट के लिए उन्हें बेंगलोर जाना था पर उन्होंने अपनी फ्लाइट मिस कर दी और इस बात का उन्हें बहुत ही बुरा लगा फिर वहाँ उसी दिन फिल्म स्टूडियो पहुंचे अपना पोर्टफोलियो लेकर और उस साम अक्से कुमार को प्रोडूसर मिस्टर प्रमत चक्रवरती ने फिल्म दीदार के लिए साइन किया अक्से कुमार को लीड एक्टर के तोर पर पहली फिल्म मिली सन 1991 में जिसका नाम था सोगन इसके बाद उन्हों ने एक दो और फिल्में की लेकिन वहाँ अपना जादू नहीं चला पाए फिर उनकी अगली फिल्म खिलाडी उनकी पहली ब्लॉकबास्टर फिल्म मनी जिसने उस समय के सारे रेकर्स तोड़ दिये और वही मोवी की बज़े से अक्से कुमार को अपना निकनेम खिलाडी मिला अक्से कुमार ने हिंदी सिनेमा जगत में कहीं सारी मोवीस दिये और बीते कुछ सालों से उनकी फिल्म है जैसे ओ माई गाड रोड राथोड यार लिफ्ट मिशन मंगल जैसे मोवीस दर्शकों को काफी पसंद आई है अक्से कुमार को दो फिल्म फ्लेयर एवर्ड भी मिला है उन्हें अपने फिल्म रुस्तम और यार लिफ्ट के लिए साल दोजर सोरो में निशनल एवर्ड से सन्मानित किया गया था और साल दोजर आठ में यूनिवार्सिटी ओफ विंड सर ने उन्हें भारतिया सरकार ने पनमस्री से नवाजा है तो दोस्तों यह कहानी बल्योट के खिलाडी अक्से कुमार की और उनके अब तक के सफलता की सफर की तो उमीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा हो अगर अच्छे लगे तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक और सास्क्राइब करना ना भूलिएगा और हाँ बेल आइकन को भी जरूर दबाना ताकि अगला वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे धन्यवाद